तो कैसी लग रही है आपको हमारी पारंप्रिक खेलो की सीरीज जिसमें हम देश के अलग-अलग हिस्सों से लेकर आते हैं मशूर इंडिजिनस स्पोर्ट्स जो ना सिर्फ एक भारत स्ट्रेश भारत मिशन को करते हैं बुलंद बलकि हमें मौका देते हैं इन स्पोर्ट्स के बारे में बारी की से जानने का और हमारे देश की प्राचीन संस्कृति को समझने का और 74 इंडिपेंडेंस डे के उपलक्ष में हम पेश कर रहे हैं इंडिपेंडेंस डे स्पेशल फिट इंडिया फ्रीडम सीरीज जो आपको ना सिर्फ देश में जन में खेलों से रूबरू कराती है बलकि स्ट्रेस लेजिनेस और उबीसिटी से फ्रीडम दिलाने के लिए म मैं हूँ आपका होस्ट रवी शर्मा और जब संस्कृती की बात हो रही है तो नौर्थ इस्टन स्टेट्स का जिक्र होना तो लाजमी है तो फिर इसी नोट पर हम रुक करते हैं सिक्किम का और बात करते हैं आर्चुरी के बारे में एक मिनट यह सिर्फ आर्चुरी नहीं ह सिक्की में जिस तरह की आर्चुरी प्रचलिक है उसमें सिर्फ बास यानी बैमबू से बनाया हुआ धनुष और बान ही प्रयोक किया जाता है और इसलिए यहां यह पारंपरिक खेल बैमबू आर्चुरी के नाम से भी फेमस है ये धनुष्बांट बांस को काड़ कर हाथों से बनाया जाता है इसे बनाने की कला प्राचीन काल से ही एक पीडी, दूसरी पीडी को सिखाती आ रही है आर्चरी दो इंडिविजूल्स या फिर दो टीन के बीच खेला जाने वाला गेम है इस गेम में प्रतिभागी का मुख्य मकसर होता है टार्गेट को अपने बांझ से हिट करना सिख्यमार्चरी में प्रतिभागी से 130 मीटर की डिस्टंस पे 3 feet by 1 feet का काड़ का बना हुआ एक टार्गेट होता है जिसे निशाना बनाना होता है उस टारगेट पर ज्यादा से ज्यादा बाण मारने वाला खिलाडी विजय गोशित कर दिया जाना है सिकिन वे धनुर विद्या प्राचीन समय से ही चली आ रही है इस धनुर विद्या की सुरुवात वहां के लोगों ने खेल के लिए नहीं बल्कि जानवरों का शिकार करने और दश्मनों से अपनी सुरक्षा करने के लिए की थी प्राचीन काल में बास के बनेवे धनुष और बाण शिकार करने के लिए बहुत प्रभावकारी माने जाते थे धीरे धीरे सिकिन के लोगों ने आच्री को एक एंटेटेंट के दूप में भी उप्योग करना शुरू कर दिया जब किसानों के पास फस्लों की कताई के बाद खाली समय होता था तब ये लोग मिल जुलकर आच्री का खेल खेल दे थे आच्री सिकिन की प्राचीन सभिका, संस्कृती और परंपरा का प्रतीख है ये खेल के रूपे सबसे पहले सिकिन और भुटान के राजाओं के दरबार में खेला जाता था इस खेल मेंने सिर्फ शाहेखांदान के धनधर भाग लेते थे बलगि शाही खानदान के दोनों राजा भी इस खेल के शौकीन थे आचरी तब पहला आधीकारी खेल रॉयल ग्राउंड में खेला गया था लेकिल धीरे धीरे ये खेल आम लोगों के बीच भी काफी लोग प्रेया होने लगा समय के साथ साथ इस खेल के प्रशिक्षन केंदर भी खुलने लगे ये एक मात्र ऐसा खेल है जो आज भी निर्विर्बाद रूप से सिक्किल की संस्क्रिपी का अहम हिस्सा है राजशाही दरबार चे शुरू हुई इस खेल की परंपरा ने आम लोगों के बीच में आकर सिक्के मार्चरी को और भी पॉपिलर बना दिया है तब ही तो हम और आप घर बैठे इस बेहद रोमान्चक खेल के बारे में जान पा रहे हैं वैसे आपने एक इंट्रिस्टिंग बात नोटिस की होगी सिक्के मार्चरी का गेम फॉर्मेट ही नहीं बलकि इसमें यूज होने वाला एक्विप्मेंट भी बहुत रोचक है तो चलिए पहले इनी के बारे में समझते हैं और जानते हैं इन्हें कैसे बनाया जाता है धनुष बनाने के लिए बास केवल गर्मियों की मौसम में ही काटा जाता है जिसे जूशिंग नाम से भी जाना जाता है पहाडियों की उचाई वाले एक शेत्र पर पाए जाने वाले चुनिंदा बास को ही उप्योग मिलाया जाता है बास हवा के तेज जोकों को जेल जेल कर काफी मजबूफ हो जाते हैं इसलिए इन बास को चुना जाता है बास के घुमावदार हिस्से को साबधानी पूर्वक काटा जाता है जिसके बाद इसे खाप यानि मिट्टी से बने पारमपरिक चूले पर सीजलिंग या लकडी को पक्का करने के लिए कुछ महीनों के लिए रखा जाता है लकडी के इस टुकड़े को थाप से बाहर निकाल कर सर्दियों के दौरान पॉलिश किया जाता है पारमपरिक धनुष दो प्रकार के होते हैं एक चार्ज जू है जहां धनुष बास के पूरे घुमावदार हिस्से से बना होता है दूसरे को ताप जू कहा जाता है जहां बास के दो टुकड़े एक तार से बंधे बास के वायर से जुड़े होते हैं जू था या सरल शब्दों में स्ट्रिंग पहले बुने हुए रेशो द्वारा बनाई जाती थी लेकिन बाद में इनको बनाने में चूट फाइबर का प्रयोख किया जाने लगा तीर या एरो को द्यांगवालों के रूप में जाना जाता है तीर का पिछला भाग यानि तीर पंक पहार की उचाईओं पर मिलने वाले पंकों से बनाया जाता है सामान्य तीरों के अलावा कुछ विशेश तीर भी होते हैं जिने तीदों कहा जाता है इन्खास तीरों में पंखो यानि पैदर्स को ट्रिम नहीं किया जाता ये पंख सौभाविक रूप से ही उप्युक्ट आकार में होते हैं ये नेचुरिली सूटबल आकार के पंख बाज, चील, फैलकन आधी के पंखो से प्राप्त हो जाते हैं ओ. माइ. गॉड. इस अर्सच फैसिनेटिंग क्रीविया मतलब इंटाइर प्रोसेस उव मेकिंग धनुष बाण इस सो नैचुरल और प्यॉर एक भी चीज मार्केट से लाने की जरुरत ही नहीं है मैं तो सिक्किम के इस एक्साइटिंग गेम के बारे में जानकर बेहद रोमांचित महसूस कर रहा हूँ मैं तो बस इंतिजार कर रहा हूँ कि कब सिक्किम जाओं और इसे लाइव देखूं पर इससे पहले कि मैं इस गेम को और नजदीक से देखूं इसका फॉर्मैट समझ लेते हैं सिक्किम में खेले जाने वाले प्रारूप में एक टीम में साथ खिलाडी शामिल होते हैं जहां पहले निशाने बास को फूदा कहा जाता है टीम के सबसे अच्छे खिलाडी को आखिर के लिए बचा कर रखा जाता है जिसे मधा कहा जाता है क्रत्यक खिलाडी को दो तीर मिलते हैं जो alternatively shoot करते हैं Playing area भेदो में लकडी के बले दो target होते हैं जो मैदान के विपरी छोर पर तै किया जाते हैं Target के पीछे एक shield रखी जाती है जिसे बार रिप कहा जाता है सिक्की मार्चरी में उप्योग किये जाने वाले कुछ शब्द इस प्रकार है करी मतलब 2 points यानि कि जब खिलाडी target के बीच में हिट करे जगहा मतलब 1 point यानि कि खिलाडी जब target के करीब हिट करे इस तरह से कुल 35 अंग क्या points तक गेम चलता है फेरी एक खिलाडी एक लक्षी को त्रतिदंदी के समान रूप में मारता है चारो जब एक ही टीम लक्षी को हिट करती है शडो रेफरी के द्वारा तारीख किया जाना विनिंग टीम एक धन्नेवार समारों का आयोजन करती है जिसे भाचेशी कहा जाता है जब भी खेल शुरू होता है तब शूटर को चिड़ाने के एरादे से विरोधियों को खेड़ा और ताना मारा जाता है और ये एक काफी त्रचलिक परंपरा का हिस्सा है देखा आपने अनिन सुना वही कि आप शूटर को ताने मार सकते हैं छेड़ सकते हैं पॉसिबिली ये देश का पहला ऐसा पारंपरिक स्पोर्ट है जिसमें प्लेयर्स का ध्यान बढ़काने के लिए आप अफिशिली स्लेजिंग कर सकते हो पस यही तो बाते हैं जो बनाती है हमारे राष्टर को विवित्ताओं का देश जैसे देश ही क्यों हमारे पड़ोसी देशों से भी लोग सिक्केम आर्चरी ना सिर्फ देखने बलकि पार्टिसिपेट करने भी आते हैं आपको हम बता देते हैं सिक्केम आर्चरी की करन पोजीशन आप खुद ही समझ जाएंगे आर्चरी भूटान में लोगप्रियता हासिल कर रही है क्योंकि सिक्किम में रह रहे कई सारे प्रतिभागियों का भूटान सिक्किम आना जानन लगा रहता है सिक्किम आर्चरी असोसेशन स्टेट में एन्यूल आर्चरी टॉर्नमेंट का आयोजन करवाता है जिसे Chief Minister's Gold Cup Tournament भी कहा जाता है पडोसी देश भूटान और पडोसी राज्यों के शहर पेडोंग और कालिमपोंग के प्रतिभागी इस टौर्नामेंट में भाग लेते हैं एक ऐसे ही सिक्किम के शूटर्स को भूटान के आर्चर्स द्वारा इंवाइट किया जाता है विशेश रूम से गोम्तू, सामते, उंता सोलेंग, ठिंपू और पारो शहर में भूटान और सिक्किम में खेले जाने वाले आर्चरी के बीच अंतर ये है कि भूटान में 11 खिलाडियों के साथ खेलने का फॉर्मेट है ज़कि सिक्किम में 7 खिलाडियों का आर्चरी के स्पोर्ट में संस्कृति और परमपराओं का समावेश है जहां तीरंदाज अपनी सुरक्षा और जीत के लिए प्रार्थना करने के लिए मठो एवं मंदिरों में जाते हैं और अपनी जीत की कामना करते हैं तीरंदाजी को ना केवल एक खेल के रूप में बलकि सिक्किम के इस थानिय वास्तुकला के विकास में एक इंस्पिरेशन के रूप में माना जा सकता है यह आज भी मठो या मुनेस्ट्रीज के स्तंभों के ऊपर देखा जा सकता है जहां खंबे बड़े और छोटे कर्व्स में धनुष की तरह आकार में छत तक जा रहे होते हैं इस गेम के बारे में देख कर सुन कर और समझ कर मुझे तो बस एक ही फीलिंग आ रही है मुझे सिक्किम जाना है और जाएं भी क्यों ना? सिक्किम आरचरी की पैचान हर छोटे बड़े कज़गों में तो है ही इसका जिक्र बड़े-बड़े मठो के पिलर्स तक में देखने को मिलता है वैसे हम प्रिटी शोर कि आप भी सिक्किम जाएंगे, सिक्किम आरचरी को देखेंगे लेकिन इससे पहले कि आप सिक्किम जाएं, हमारे महान देश के महान पारंप्रे खेलों को जरूर देख लिजेगा. यही Fit India एक भारत श्रेष्ट भारत मिशन के Indigenous Sports of India शो में. फिलाल के लिए मैं लेता हूं विदा. Till then, stay fit, stay healthy. Goodbye. झाल के लिए.